काफ़ी सारे टाइम में ऐसा होता है कि हमारे पास aadhar card होता है, घर में होता है, लेकिन हम किसी और जगह में रहते हैं, लेकिन वहाँ पर हमारा aadhar card नहीं होता और हमको download करना है, तो वो केस में कैसे करेंगे। लेकिन मैं बताऊंगा आपको यहाँ पर दो केस। तो यहाँ पर जो पहला केस होगा, आपके aadhar card तो है लेकिन आपने कहीं पर छोड़ दिए हैं, लेकिन आपके aadhar card नंबर आपके पास मौजूद है और आपका मोबाइल नंबर के साथ aadhar card भी लिंक है, तो ये केस में आप तो आसानी के साथ download कर सकते हैं। लेकिन कई सारे ऐसे टाइम में या फिर काफ़ी सारे लोग ऐसे दिक्कतों का सामना करते हैं जिनके पास aadhar card तो होता है लेकिन वो खो जाता है, उनका aadhar card बना हुआ है लेकिन aadhar card कहाँ है पता नहीं, आधार नंबर पता नहीं, आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर भी रजिस्ट्रेशन नहीं है, फिर भी आप किस तरह से aadhar card को download करेंगे, मैं दो तरीका आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सो इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा aadhar card को download करने का दो प्रोसेस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले आएंगे गूगल पे और आपको यहाँ पर टाइप करना होगा U I D A I और U I D I dot G O V dot in पर आपको आ जाना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेगा माई आधार का एक मेनू। आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो रिट्राइव लॉस्ट और फॉरगॉटन you I D, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये पहला जो केस है इसमें आपको ये कंडीशन है कि आपके पास aadhar card तो है लेकिन अभी कहाँ है पता नहीं है और आपको अपने नाम के साथ ही सर्च करना है। आपको अपना aadhar card नंबर कहाँ है पता नहीं है, बस आपको अपने नाम के ज़रिए ही आपको अपना नाम पता है, स्पेलिंग क्या है पता है, जो कि aadhar card में मौजूद है पता है, लेकिन आधार नंबर फ़िलहाल आपके पास नहीं है, मोबाइल में फ़ोटो नहीं है, मोबाइल में आधार नंबर सेव नहीं है। सिर्फ अपने नाम के बदौलत आप अपने aadhar card को download कैसे करेंगे, ये पहला प्रोसेस है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे आधार नंबर यहाँ पर लिखा है और सेकंड है एनरोलमेंट आईडी। तो आप यहाँ पर क्या लेना चाहते हैं, आधार नंबर पाना चाहते हैं या फिर एनरोलमेंट आईडी पाना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर आधार नंबर पाना चाहते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, अपना नाम डालेंगे, मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एड्रेस डालेंगे जो कि आपके aadhar card के साथ लिंक हुआ होगा, ये ज़रूरी है पहला केस में। इसके बाद ये जो कैप्चा है यहाँ पर डाल के सेंड ओ टी पी के बटन में क्लिक करेंगे। लेकिन याद रहे जो आप यहाँ पर नाम टाइप करेंगे आपके aadhar card में वही स्पेलिंग होना चाहिए, तब जाके ही अपना आधार नंबर को आप पा सकते हैं अपने मोबाइल में। तो अपना सही से नाम डाल के यहाँ पर फिल करेंगे। अभी आपके सामने आ जाएगा ओ टी पी जनरेटेड सक्सेसफुली। मेरे पास मैसेज आ चुका है जो मेरे aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंकेज था, यानी कि ये जो मैं नाम डाला हूँ इसी नाम के साथ मेरा एक आधार नंबर जनरेट हुआ है और ये मोबाइल नंबर लिंकेज है बोल के यहाँ पर मैं फिलअप किया हूँ। तो उसी नंबर पर ओ टी पी आया है, ओ टी पी डाल के सबमिट पर क्लिक करूँगा। इसके बाद ये स्क्रीन आ जाएगा कि your Aadhaar number, मेरा जो लास्ट फोर डिजिट यहाँ पर आपके सामने शो करेगा, is send to your registered mobile number, यानी कि जो आपने अभी मोबाइल नंबर का इस्तेमाल किया जिसमें ओ टी पी गया था उसमें एक मैसेज आएगा जिसमें आपका aadhar card का नंबर फुल्ली मेंशन होगा। आप पहले उस मैसेज को देखिए। इसके बाद आपको यहाँ पर माई आधार का जो यहाँ पर जो लिंक है आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर नीचे आ जाएंगे, download aadhar का पहला ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपना आधार नंबर डालना है, लेकिन आपको तो अपना आधार नंबर पता नहीं है, लेकिन अभी अभी ही रिसेंटली एक मिनट पहले ही आप चेक कीजिए आपके मोबाइल नंबर में, जिसमें मैसेज आया होगा और उसमें ही मेंशन है आपका aadhar card नंबर। वो नंबर को यहाँ पर डालेंगे और ये जो कैप्चा है यहाँ पर डालने के बाद सेंड ओ टी पी करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं O T P successfully dispatch to your Aadhaar registered mobile number. O T P को यहाँ पर डाल के वेरीफाई एंड download पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका aadhar card download हो चुका है। यहाँ पर बताया गया कि आपको यहाँ पर जो पी डी एफ फाइल download होगा ये एट कैरेक्टर में आपका एक पासवर्ड यहाँ पर बनाया गया है। आप इसे किस तरह से इस्तेमाल करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एग्जाम्पल में दिया गया है, अगर आपका नाम अनीस कुमार है और आपका year of birth nineteen eighty nine है तो आपका पासवर्ड हो जाएगा पहले आपका four character of your name and then your year of birth is your password. तो हम यहाँ पर क्लिक करके ट्राई करके देखते हैं। जैसे कि हमारा नाम है, पहले फोर डिजिट हम यहाँ टाइप करेंगे और ईयर ऑफ बर्थ को टाइप करेंगे, एंटर। तो हमारे पास आ चुका है हमारा aadhar card जो कि फुल्ली वैलिड है, आप इसे कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी बात करते हैं दूसरा नंबर के केस में, जिसमें आपका आधार नंबर नहीं पता और आपका aadhar card नंबर में आपका मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी लिंक नहीं है, उस केस में आप क्या करेंगे। सबसे पहला तो आपको U I D A I official website में आना है। इसके बाद आना है आपको नीचे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ईमेल आईडी। आपको यहाँ पर सिंपल से एक ईमेल टाइप कर लेना है, आपका डिटेल्स सेंड करेंगे। लेकिन कई सारे ऐसे केस में ईमेल में रिप्लाई नहीं आता, आपको वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए आप बिना झंझट के इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। इसमें कॉल करने के बाद अपना aadhar card जो भी डिटेल्स आप यहाँ पर शेयर करेंगे, यानी कि आपका नंबर तो पता नहीं लेकिन अपना नाम, फादर नेम, आपका एड्रेस सब कुछ दे देंगे तो वो आपको एक एनरोलमेंट आईडी देंगे। उसके बाद अपने नियरेस्ट आधार सेंटर में जाके उसे आप download कर सकते हैं, या फिर आप वहाँ पर जाके अपना मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करके उसके बाद ये प्रोसेस करके अपना aadhar card ला सकते हैं। सो इस तरह से अगर आपको aadhar card download करना है अपने नाम के ज़रिए या फिर आपके पास कोई डिटेल्स नहीं है तभी ये प्रोसेस में कर सकते हैं। सो I hope कि ये वीडियो में आपको जो बताना चाहा आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को Like कीजिए, चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को Subscribe कीजिए और ऐसे ही Videos देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करने के साथ साथ Telegram पर जुड़ना मत भूलिएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिलेगा।